नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। आज की इस वीडियो में फिर धमाकेदार क्लास के साथ, है ना, class 10th science यानी कि chemistry के अंदर जितने भी सवाल पूछे जाते हैं ना भाई आपके एग्जाम में, वो सभी क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। तो हम्म, मेरे को जान लो, मेरा नाम है अमन, आप लोग मुझे bioaman के नाम से जानते हैं। मैं बायोलॉजी वायोलॉजी पढ़ा लेता हूँ थोड़ा थोड़ी, ठीक है। तो <laughs> आज हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरा देखना यार, बहुत मज़ा आएगा पढ़ने में, सारा कुछ समझ में आने वाला है, ठीक है। कॉपी पेन कुछ भी लेकर के नहीं बैठना है, बस आराम से वीडियो को चलने देना, आराम से देखना है, बस समझना है, ठीक है। पढ़े तो हो गई, बस ये समझ लो ये तुम्हारी एक मैराथन क्लास हो जाएगी, ठीक है, मैराथन हो जाएगी, बिल्कुल फास्ट ट्रैक रिवीजन हो जाएगा पूरे चैप्टर में जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जिनकी संभावनाएँ होती हैं आने की, हम हम लोग उन्हीं के उन्हीं क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं कि तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है। जो हमारा चिप्स का पैकेट होता है, ठीक है, और भी खाने वाले जो पैकेट्स होते हैं उनमें उनके अंदर नाइट्रोजन गैस भरी जाती है, है ना। जो बेसिकली हम लोग चिप्स खाते हैं ना, चिप्स है, कुरकुरे है, तो वो पैकेट फूला हुआ होता है, तो उसको नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है, ये क्वेश्चन है। तो आंसर क्या लिखोगे, क्योंकि जो ये चिप्स होता है भाई उसमें तेल है, क्या है, तेल है, वसा है, है ना, बताओ फैटी एसिड पाया जाता है कि नहीं उसमें, कि ठीक है। तो क्योंकि उसके अंदर तेल और वसा युक्त खाद्य पदार्थ ऑक्सीजन के साथ मिलकर विकृत गंधता उत्पन्न करते हैं, ठीक है। क्योंकि वायुमंडल में क्या है, देखो वायुमंडल में हमारी ऑक्सीजन है, ठीक है, क्या है, ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन तेल और वसा को क्या कर देती है, खुले में रख दोगे तो उसको वो ऑक्सीकृत कर देगा, ऑक्सीकृत हो जाएगा तो ख़राब हो जाएगा। और ये जो ऑक्सीजन उसको ऑक्सीकृत करता है उसको बोलते हैं विकृत गंधता, है ना। तो ये क्या करता है, तेल और वसायुक्त खाद्य पदार्थ ऑक्सीजन के साथ मिलकर विकृत गंधता उत्पन्न कर देता है, ठीक है। इससे क्या होता है, जबकि ये विकृत गंधता उत्पन्न करेगा, ठीक है, तेल, देखो तेल और ऑक्सीजन यानी कि चिप्स ले आए तुम, खुले में रख दिए, ऑक्सीजन के साथ मिलकर ऑक्सीकृत हो गए यानी कि खराब हो गए, विकृत गंधता उत्पन्न कर दिया। लेकिन अगर यही चिप्स में हमने ऑक्सीजन नहीं रखा, फिर क्या रखा, नाइट्रोजन रखा, जबकि ऐसा नाइट्रोजन नहीं कर पाता है, ठीक है। जो नाइट्रोजन होता है वो उसको ऑक्सीकृत कर ही नहीं पाएगा, उसको तो वो नाइट्रीकृत करेगा ना, बताओ <laughs> सिंपल सा नाइट्रीकृत करेगा, ठीक है। इससे कहता है अतः चिप्स आदि बनाने वाले चिप्स की थैली में नाइट्रोजन गैस भरकर वायुरोधी कर देते हैं। क्या कर देते हैं, वायुरोधी, जो वायुमंडल की जो वायु है उससे उसको रोध, मतलब बीच में अवरोध डाल देते हैं, ठीक है, बैरियर लगा देते हैं, जिससे क्या होता है, जिससे वो ख़राब नहीं होता है, ताकि थैली में कोई भी ऑक्सीजन ना हो, ठीक है, क्योंकि अगर अगर उस पैकेट में के अंदर ऑक्सीजन गया, छोटा सा छेद कर दो, ऑक्सीजन चला गया तो समझो खाद्य सामग्री खराब, ठीक है। तो इसलिए थैली में नाइट्रोजन गैस भर कर वायुरोधी कर देते हैं ताकि थैली में कोई भी ऑक्सीजन ना हो और खाद्य सामग्री का ऑक्सीकरण ना हो सके, ठीक है, खाद्य सामग्री का ऑक्सीडेशन ना हो सके। और जब खाद्य सामग्री का ऑक्सीडेशन नहीं होगा तब क्या होगा भैया, तब तो भैया फिर मज़े ही मज़े हैं, तब तो ख़राब ही नहीं होगा। उसको तुम पाँच साल बाद निकालोगे, बिल्कुल क्रिस्पी तरीके से चबा चबा के खाओगे, बिल्कुल मज़े आ जाएगा तुमको, है ना। बताओ चिप्स विप्स मज़ा आ जाता है ना तो उसके साथ, ए, ए चाय वाय के साथ खाने में अरे बिल्कुल कतई जहर लगता है खाने में, है ना। <laughs> चलो देखते हैं। सुनो देखो, हाँ मैं आप लोगों को बता दूँ, class 10 साइंस के जितने भी चैप्टर हैं ना, उन सभी चैप्टर्स को मैं अच्छे तरीके से पढ़ाया हूँ, तो उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिलेगी, चेक कर लेना, वहाँ पर जा कर के सभी वीडियोस को देख लेना। और जो class 10 साइंस है उसको पूरे के मैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी करवाया हूँ, ठीक है, उसकी भी एक अलग प्लेलिस्ट है, उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दी गई है, नहीं तो वीडियो के लास्ट में आपको आई बटन पर लिंक मिलेगा, ठीक है, वहाँ पर जा कर के आप सभी वीडियोस को अच्छे तरीके से देख सकते हैं, अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। क्लियर है? चलें आगे चलें। देखो यहाँ पे दो टॉपिक देखो 2016 में पूछे गए थे, 2021 में पूछे गए हैं, तो इनकी आने की संभावना रहती है भैया। संक्षारण क्या होता है, विकृत गंधता क्या होती है। तो सबसे पहले हम समझने का प्रयास करते हैं कि संक्षारण क्या होता है। देखो संक्षारण धातु का अभिकारकों द्वारा यौगिक में बदलकर नष्ट हो जाने की प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं, ठीक है। कोई भी हमारे पास धातु है, क्या है, कोई भी धातु है, धातु अभिकारकों के द्वारा, ठीक है, जो भी अभिकारक हमको मिल रहे हैं बाहर से, ठीक है, उसके द्वारा यौगिक में बदल कर कोई वो यौगिक बना लिया, ठीक है, कोई कंपाउंड बना लिया, उसमें बदल करके यदि वो नष्ट हो रहा है, खराब हो रहा है, जैसे लोहे में जंग लग जाना, ठीक है, तो वो क्रिया होती है संक्षारण। उसका क्या हो रहा है, संक्षारण। तो ये डिफिनीशन ये वाली याद करना है इसको कि धातु का अभिकारकों द्वारा यौगिकों में बदल कर नष्ट होने की प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। जैसे आयरन को नम वायु में डाल देने से, जो आयरन होता है, लोहा होता है, देखो ट्रैक्टर वगैरह तुम्हारे घर के आसपास में खराब ट्रैक्टर पड़े रहते हैं ना, खड़े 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 देखते हो कि जंग लग गया, पूरा ख़राब हो गया, और उसको किसी दिन ऐसे छुओगे टूट के गिर जाएगा <laughs> है ना, ऐसे बन जाता है। तो उससे वो होता है संक्षारण, ठीक है, क्योंकि वो धातु है, ठीक है, धातु का जो अभिकारक है वो यौगिक में बदल करके नष्ट हो रहा है, वायुमंडल से ऑक्सीजन मिल रही है, ऑक्सीकृत हो रहा है, खराब हो रहा है, खराब हो रहा है, तो इस क्रिया को बोलते हैं संक्षारण, ठीक है। जैसे आयरन को नम वायु में डाल देने से वह नम वायु से क्रिया करके आयरन ऑक्साइड बना लेता है। जो जिंग जंग जंग होता है ना, वो आयरन ऑक्साइड बना लेता है, ठीक है। किसके साथ? ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके। देखो आयरन है रखा था, आयरन अगर ऑक्सीजन के साथ क्रिया करेगा तो क्या बना लेगा? तो वो बना लेगा आयरन ऑक्साइड, ठीक है। और आयरन ऑक्साइड बना करके उसको ख़राब कर देगा पूरा, ठीक है। यह आयरन ऑक्साइड ही आयरन पर जंग के रूप में परत बना लेता है। देखो बिल्कुल सिंपल है भाई, संक्षारण की क्रिया यही होती है। यही जो आयरन ऑक्साइड होता है यही उसके ऊपर जंग की परत बना लेता है, ठीक है। अब देखो आगे क्या है, इस क्रिया को ही संक्षारण कहते हैं। इस आयरन ऑक्साइड के गुण क्या है, इस आयरन ऑक्साइड के गुण आयरन के गुणों से भिन्न होते हैं, क्योंकि भाई आयरन ऑक्साइड बन गया ना, देखो ना आयरन अलग होगा, लोहा तो अलग होता है, आयरन अलग होता है, लेकिन अगर आयरन के ऊपर ऑक्साइड की लेयर चढ़ गई, ऑक्सीजन की लेयर चढ़ गई तो, तो वो ख़राब ही हो गया ना, तो इसके गुण भिन्न होते हैं, ठीक है। चलिए सेकेंड पॉइंट देखते हैं हम लोग, विकृत गंधता क्या होती है, ठीक है। विकृत गंधता ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है, विकृत गंधता ऐसी प्रक्रिया है जिसमें वसा युक्त, वसा फैटी एसिड, ठीक है, वसा देखते हो, फैट, फैट, वसा युक्त अथवा तैलीय खाद्य सामग्री खराब होने लगती है, ठीक है। जो तेल से बनी सामग्री होती है, ठीक है, जिसके अंदर फैट होता है, ऑयल होता है, कोलेस्ट्रॉल होता है, वो ख़राब होने लगती है तथा स्वाद व गंध में परिवर्तन होने लगता है। इसका जो स्वाद होगा और जो इसका गंध होगा उसमें परिवर्तन होने लगता है। खाद्य पदार्थों का ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऑक्सीकरण कर देते हैं। जो खाद्य पदार्थ होते हैं, देखो खाद्य पदार्थ के लिए जैसे तुम चिप्स ले ली, चिप्स ही ले लो, समझे तो हो ही अभी, चिप्स ले लो। चिप्स को यदि तुम खुले में रख दोगे, ठीक है, खुले में रखे, ऑक्सीजन उससे मिली तो ऑक्सीजन ने उसको क्या कर दिया, उसको ऑक्सीडेशन कर दिया, है ना, उसको ऑक्सीकरण कर दिया, और ऑक्सीकरण यानी कि ख़राब कर दिया, नष्ट कर दिया, ठीक है। तो ऑक्सीजन से अभिक्रिया करके ऑक्सीकरण कर देता है, इसी क्रिया को बोलते हैं विकृत गंधता। तो बताइए बिल्कुल सिंपल है, विकृत गंधता और संक्षारण समझ में आया कि नहीं? कोई कठिन काम है ये? कोई कठिन है? मुझे तो नहीं लगता कठिन है भाई, और समझ आ गया होगा आप लोग को। उदाहरण क्या है, चिप्स की थैली में नाइट्रोजन गैस भरकर इसे अपचयित होने से बचाया जा सकता है, है ना। भाई देखो चिप्स की थैली है, उसमें यदि तुम ऑक्सीजन भरोगे तो ख़राब हो जाएगी, नाइट्रोजन भरोगे तो उसको अपचयित होने से वो बच जाएगी, जो उसका ऑक्सीडेशन हो रहा था, ठीक है, उससे वो बच जाएगी।
चलो अगला पॉइंट है, अगला पॉइंट है हमारा रासायनिक साम्य किसे कहते हैं। सिद्ध कीजिए कि इसकी प्रकृति गतिज होती है। रासायनिक साम्य क्या होता है? देखो साम्यावस्था, साम्यावस्था मतलब बैलेंस, बिल्कुल साम्य हो गया, बिल्कुल बैलेंस बराबर हो गया, बैलेंस बराबर याद रखो बस, साम्यावस्था इसे बोलते हैं, ठीक है। देखो कि किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया की वह अवस्था, समझ रहे हो, ये जो साम्यावस्था होती है ये किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया की, और अभी तक आप लोगों ने ये वाला वीडियो नहीं देखा तो उसको देख लो, वीडियो प्लेलिस्ट पर वो चैनल पर अपलोड हो जाएगा, ठीक है। बेल आइकन को जरूर दबा लेना ताकि सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अधिकतर लोग नोटिफिकेशन नहीं दबाते, फिर रोते रहते, पी पी करते रहते हैं बंदर जैसे, है ना। देखो तो किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया की वह अवस्था जिसमें अग्र व विपरीत दोनों अभिक्रियाओं में वेग बराबर हो जाए, क्या हो जाए, उसका वेग बराबर हो जाए अभिक्रिया में, अग्र में या फिर पश्च दोनों में, क्योंकि जो उत्क्रमणीय अभिक्रियाएं होती हैं वो कई दिशीय होती हैं, बहुदिशीय होती हैं, कई भी दिशा में चल जाती हैं, है ना। तो जब उनका वेग बराबर हो जाता है तो इसी को रासायनिक साम्यावस्था कहते हैं। ये याद रखना, रासायनिक साम्य यदि पूछे किसे बोलते हैं तो जवाब में यही बोलना कि किसी उत्क्रमणीय अभिक्रिया की वह अवस्था जब अग्र व विपरीत दोनों अभिक्रियाओं के वेग बराबर हो जाते हैं तब उसको बोलते हैं कि ये रासायनिक साम्यावस्था होती है, ठीक है। चलो आगे देखो, अब आगे साम्यावस्था को समझो थोड़ा सा, ठीक है। बुद्धि को खुली रखना, अपनी बुद्धि को खुली रखना, नहीं तो वहीं पे मार दूंगा तमाचा एक तो मैं, है ना। देखो एक परख नली लेते हैं हम, ठीक है, एक परख नली है हमारे पास, परख नली जानो तो टेस्ट ट्यूब, हम्म, परख नली वहाँ पे देखे होगे यार, ये क्या बोलते हैं लैब में, लैब वैब में गए नहीं, चोरी वोरी की होगी नहीं लैब का सामान। जब मैं यार स्कूल में पढ़ता था ना तो वहाँ पे जो मेरे साथ बच्चे पढ़ते थे वो लैब का सामान ही चोरी कर ले जाते थे। <laughs> उनको कभी <laughs> सुन रहे होंगे तो मुझे बोलेंगे मेरी बुराई कर रहा है, लेकिन वो लोग आते थे लैब में। देखो पहले लैब तो ज़्यादा खुलती नहीं थी, ठीक है, और जब कभी लैब खुले तो वो लोग सामान ही चुराने में लग रहे थे, देख क्या क्या है उठा ले जाओ, <laughs> है ना। तो देखो एक परख नली में कैडमियम क्लोराइड, ठीक है, C D C L two के अम्लीय विलयन में एच टू एस प्रवाहित करने पर, देखो ये रिएक्शन है, ठीक है, ये क्या है, तो एक रिएक्शन है <laughs> कि अम्लीय विलयन में एच टू एस प्रवाहित करने पर cadmium sulphide C D S का पीला अवक्षेप प्राप्त होता है। देखो जैसे C D C L two है हमारे पास, ठीक है, उसके बाद उसमें एच टू एस मिला दिए, ठीक है, एच टू एस जब मिलाएंगे तो ये एक प्रकार की रिवर्सिबल रिएक्शन है, ठीक है।
ये इधर उधर टहलती रहती है, है ना। तो देखो इसका पीला अवक्षेप प्राप्त हो, किसका, सी डी एस का पीला अवक्षेप प्राप्त हो गया, ठीक है। कैडियम, कैडमियम जो सल्फाइड है उसका पीला अवक्षेप प्राप्त हो गया और ये आपका एच सी एल हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्राप्त हो गया। तो देखो इस स्थिति में क्या होता है, इस स्थिति में सांद्र एच सी एल जो यहाँ पे ये है, ठीक है, सांद्र एच सी एल यानी कि सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की कुछ बूंदें मिलाने पर अवक्षेप घुल जाता है और साफ विलयन प्राप्त हो जाता है। इसी में अगर सांद्र एच सी एल की कुछ बूंदें मिला देंगे, हम ड्रॉप्स डाल देंगे, तो क्या होगा, तो ये विलयन साफ हो जाता है, ठीक है। और प्राप्त विलयन में जो एच टू एस गैस जो हमको मिल रही है ये यहाँ पे, ठीक है, एच टू एस गैस प्रवाहित करने पर पुनः पीला अवक्षेप प्राप्त हो जाता है। यानी कि अगर इसी पीला अवक्षेप में इसको डालोगे तो ये प्राप्त हो जाएगा, अगर इसको डाल दोगे तो फिर से ये पीला अवक्षेप प्राप्त हो जाएगा, है ना। तो इस प्रयोग से यह सिद्ध हो गया कि रासायनिक साम्य की प्रकृति गतिज होती है, ठीक है। जो रासायनिक साम्य होता है, जो साम्यावस्था होती है, उसकी प्रकृति कैसी होती है, तो उसकी प्रकृति गतिज होती है, ठीक है। ये यहाँ पे सिद्ध हो गया है। चलो आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अभिकारक व उत्पाद क्या है। बहुत अच्छा सा, ठीक है। हमेशा हम लोग बोलते हैं ना कि भैया देखो ये अभिकारक बन गया है ना <laughs> और ये आपका उत्पाद बन गया, प्रोडक्ट बन गया, ठीक है। तो अभिकारक क्या होता है, देखो जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेता है, ठीक है, जैसे ए और बी, ये रासायनिक अभिक्रिया हुई नहीं, अभी ये होने में भाग ले रहे हैं, ठीक है। जो रासायनिक अभिक्रिया होने में भाग लेते हैं वो अभिकारक कहलाते हैं, और उत्पाद जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं, ठीक है। तो ये हुआ हमारा ए और बी हुए हमारे अभिकारक, और सी और डी हमारे हुए उत्पाद, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि जो रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग लेते हैं वो अभिकारक कहलाते हैं, और जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं, रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बनते हैं, वो क्या कहलाते हैं, तो वो उत्पाद कहलाते हैं। यार गला सूख रहा है मेरा, वही तो मैं सोच रहा हूँ, बहुत फीवर के बाद से सच में बहुत दिक्कत हो गई है ना, बहुत वीकनेस बहुत फीलिंग होने, मतलब फील होने लगा है। चलो देखो, जैसे देखो एफ ई है और इधर एस है, तो एफ ई और एस क्या हुए दोनों, तो ये हुए दोनों आपके अभिकारक, और एफ ई एस आपस में मिल करके क्या बना दिए, एफ ई एस बना दिए, ठीक है। तो ये क्या बना दिए, ये उत्पाद बना दिए। देखो यहाँ एफ ई और एस अभिकारक हैं और एफ ई एस आपका उत्पाद बन गया, ठीक है। बिल्कुल सिंपल है ये।
कि जो रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं उनको अभिकारक बोल देते हैं, और जो रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं उन्हें उत्पाद बोल देते हैं। बस ख़त्म, और कुछ है ही नहीं इसमें। चलिए आगे देखते हैं। आगे है हमारा ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं, बहुत पूछा जाता है और ये सच में बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं क्या होती हैं कि ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, ऊष्माक्षेपी यानी कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहलाती हैं। यानी कि ये अभिक्रियाएं जब होंगी तो ऊर्जा इनसे निकलेगी, है ना। क्या होगा कि ये अभिक्रियाएं जब होगी तो ऊर्जा इनसे निकलेगी, इसलिए बोल देते हैं इसको ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं। उदाहरण जैसे है, जैसे मीथेन गैस पर वायु में जलना, है ना। देखो जैसे मीथेन है, ये जी जी का मतलब होता है, देखो जी लिखा है, जी का मतलब होता है गैस, यहाँ पे एल लिखा है मतलब लिक्विड, ठीक है। जैसे मीथेन है, सी एच फोर है और ऑक्सीजन है। फिर देखो कार्बन डाइऑक्साइड मिल गया, जल मिल गया, लेकिन 890 किलो जूल ऊर्जा मिली, एनर्जी मिल गई, ठीक है। तो ये होती है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। इसमें देखो ये क्रिया आसानी से हो रही है, इसमें कोई ऊर्जा नहीं लग रही है, ये मीथेन और ऑक्सीजन के बीच में कोई ऊर्जा नहीं लग रही है। लेकिन जब मीथेन और ऑक्सीजन आपस में क्रिया कर लेते हैं तब ऊर्जा निकलती है, तो इसको बोलते हैं ऊष्माक्षेपी अभिक्रियाएं, ठीक है। सेकंड नंबर है थर्माइट अभिक्रिया, ठीक है। एक सेकंड है, हम पानी ले लूँ, गले में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही जब से फीवर हो गया है, आवाज़ ही नहीं निकल रही, ठीक है। देखो थर्माइट अभिक्रिया देखते क्या होता है। जैसे लौह लौह ऑक्साइड है हमारे पास, ठीक है, एफ ई ओ थ्री, देखो इसको मिटा दूँ। थर्माइट अभिक्रिया में देखते हैं, लौह ऑक्साइड है F E two O three का एल्युमिनियम धातु से अपचय अपचयन हो रहा है उसका, ठीक है। तो इस अभिक्रिया का उपयोग रेल की वेल्डिंग में होता है, ठीक है। जो वेल्डिंग करने वाली मशीनें होती है ना, वेल्डिंग उसमें होता है। जैसे देखो एल्युमिनियम है, एल्युमिनियम सॉलिड होता है कि लिक्विड होता है कि गैस होता है, आपने बोला सॉलिड होता है, देखो यस लिखा हुआ है, ठीक है। Iron F E two O three है, आयरन है, ये गैस है, ठीक है। क्या है ये, लौह ऑक्साइड है, ठीक है, तो ये गैस है।
अब इससे क्रिया हो रही है, अब इससे क्रिया हो रही है तो एल्युमिनियम ऑक्साइड मिल रहा है। क्या मिल रहा है? Aluminium oxide A L two O three मिल रहा है, ये सॉलिड है। और इधर ये आयरन ऑक्साइड मिल रहा है टू एफ ई, और साथ में ऊर्जा देखो निकल रही है, है ना। ऊर्जा लग नहीं रही है, ऊर्जा निकल रही है। जब ऊर्जा निकलती है तो उसको बोलते हैं ऊष्मा शोषी क्षेपी अभिक्रियाएं, ठीक है। कौन सी अभिक्रियाएं होती हैं ये? तो ये सभी ऊष्मा, ऊष्मा क्षेपी अभिक्रियाएं होती हैं। जो हमारे अंदर श्वसन होता है, रेस्पिरेशन, वो भी एक प्रकार के ऊष्मा शोषी क्षेपी अभिक्रिया होता है। शोषी नहीं क्षेपी, याद रखना, ठीक है। क्षेपी क्यों होता है, क्षेपी कैसे होता है? क्योंकि उससे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है, इसलिए बोलते हैं उसको ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया, ठीक है। चलो और नीचे देखते हैं। अब आपका पॉइंट बचता है लास्ट है ऊष्मा शोषी अभिक्रिया, ठीक है, एंडोथर्मिक। अभी तक हमने क्या देखा, हमने देखा एक्सोथर्मिक, उसमें ऊष्मा निकल रही है, लेकिन इस क्रिया को होने के लिए ऊष्मा तुमको देना पड़ेगा। जब तुम इसको ऊष्मा दोगे तभी जाकर के क्रियाएं होंगी, नहीं तो नहीं होंगी, ठीक है। इनको बोलते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन, कि ऐसी अभिक्रियाएं जिनमें ऊर्जा का अवशोषण होता है। क्या होता है? तो ऊर्जा का अवशोषण होता है, ठीक है। ऊर्जा पहले देनी पड़ती है तब रिएक्शन होती है, जैसे न्यूक्लियर पावर प्लांट में होता है, ठीक है। जब तक तुम न्यूक्लियर लाओगे नहीं, ठीक है, कोई न्यूक्लियस लाओगे नहीं, क्रिया कराओगे नहीं, तब तक होगा ही नहीं। तो ये होती सभी ऊष्मा शोषी अभिक्रिया के अंदर क्या होता है, ऊर्जा का अवशोषण होता है, ठीक है। जैसे देखो पहला है एन टू, नाइट्रोजन है और ऑक्सीजन है। क्या है? नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जब आपस में मिलेंगे और 180.5 किलो जूल की तुम इसको ऊर्जा भी दोगे, क्या दोगे? 180.5 किलो जूल की तुम इसे ऊर्जा भी दोगे, तब जाकर के नाइट्रस ऑक्साइड गैस में बदलेगी, नहीं तो बदलेगी ही नहीं। चुपचाप बैठी रहेगी कुर्सी में, चेयर में, है ना, पैर ऊपर चढ़ा करके दोनों बैठी रहेगी, बस हो गया ख़त्म, ठीक है। <laughs> तो इसलिए नाइट्रोजन और ऑक्सीजन में जब तुम ऊर्जा दोगे तभी होगी। अब जब तुम उसको ऊर्जा दिए तो ये एंडोथर्मिक रिएक्शन हो गई, ये ऊष्माशोषी अभिक्रिया हो गई, ठीक है। <laughs> सेकंड देखो, जैसे हाइड्रोजन है, आयोडीन है, हाइड्रोजन गैस है, आयोडीन भी गैस है, ठीक है। हाइड्रोजन और आयोडीन में जब तक तुम तिरपन दशमलव नौ किलो जूल की ऊर्जा दोगे नहीं तब तक ये हाइड्रोजन आयोडाइड बनेगा ही नहीं, ठीक है, टू एच आई, ठीक है। तो जब हाइड्रोजन और आयोडीन में तुम तिरपन दशमलव नौ किलो जूल का तुमने ऊर्जा दे दिया, ठीक है, ऊर्जा इसने अवशोष कर लिया, ठीक है, शोषित कर लिया, अवशोष मतलब अवशोष बोलते हैं ना, अवशोषित कर लिया, हाँ अवशोषित कर लिया, अपने अंदर उसको सुखा लिया, जैसे सोखता होता है ना, सोखता, पानी डाल दो अपने अंदर सुखा लेता है उसको, तो शोषित कर लेता है, तो उसको बोलते हैं ऊष्मा क्षेपी अभिक्रियाएं, ठीक है।
<laughs> तो मुझे उम्मीद है यार ये सारे टॉपिक्स आपको क्लियर हो गए होंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट था। ओ भाई सच में जान आ गई, ख़त्म हो गया आज की क्लास, है ना। और भी क्लास देखने के लिए यार नीचे लिंक है, वहाँ पर जाकर के देख लेना और भी वीडियोस, ठीक है, सब कुछ समझ में आएगा। और अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए ये ज़रूर बता देना। चैनल को यार प्लीज़ अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best, thank you.